केरानमी स्स्प्य अविश्येट ने मिशन शक्ति अभ्यान के तहर आथाओ वा महिलाओ को उनके अधिकारों के प्रतीज जागरुप किया है उन्रोंने कहा कि आपरेशन शक्ति का फोकस उन लोगों को प्रवदिलाना और दंडित करना है तो ने महिलाओ के साथ कोई दुर्व शक्ति अभ्यान के अंतरगर थाना ध्यक्ष विरेंद कस्ताना ने कारिक्रम आज़ुत कराया गया जिसमें स्स्पी अभिश्येक वा एस्पी ओपे सिंग वा सीओ अमर्दीब कुमार शौरे शामिल हुए एस्पी अभिश्येक ने कहा कि मिश्यर्ण शक्ति अभ्यान को उत्रप्रदेश सरकार द्वारा महिलाओ को शशक्त एवम आतर निर्भर बनानी के उदेश्चे से आरम किया गया है इसी अभ्यान के तहट महिलाओ और बेटियों को स्वालंबी एवं सुरक्षत बनाने के लिए कारिक्राम आज़ों किये जा रही है नारी सुरक्षा, नारी स्वालंबन के दिशा में ये एक सार्थक परयास है महिला जागरुकता, दक्षता, कौशल विकास, परिश्रिक्षण महिला उध्यमिता के प्रोट्चाहन के लिए ये योजना संचालित की जा रही है मिशन शक्ति अभ्यान का फोकस महिलाओ को उनके अधिकारों के प्रती जागरुक करना है साइबर सेल के बारे में कौश्रिबल विकास कुमार ने ओपरेशन शक्ति का फोकस उन लोगों को सदद दिलाना और दंडित कराना है जिनोंने महिलाओ के साथ कोई दुर्वयभार या परात किया है आपने इस अफसर परत वरत कारवाही और साहता के लिए टोल फ्री नंबर एक शूनिय नौ शूनिय वा एक आट एक शूनिय साथ शूनिय एक एक दो काउप योग निर्संकोश करी और पुलिस के साहता ली ओपने रिक्षक शुल्पी ने कहा कि महिलाश शुक्तिकरन से समाज निष्टित रूप से आगे भड़ेका विधाले के प्रदान अचार शुशील शर्मा ने कहा कि महिलाश शुक्तिकरन और शुक्षा समय की मांग है इसको रान जरप्रकाश गर्द, राजिंद्र कुमार गुज्राल, मोहन लाल आर्या द्वारा अधिकारियों को पठका पहना कर वब्बु के भेट कर सम्मान किया गया है साइबर अपराथ हों के समंद में जो है इन्फरमेशन दी गई और जो सामान सरकारी जोगी योजनाए है जो भी लापकारी योजनाए है और जो हेल्पलाइन नंबर्स उनके समंद में जानकारी दी गई है